अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग SafeCity के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान ताहिरा अली।
और मैं हूं आजिल हसनात।
आजिल, कैसे हैं आप?
अल्हम्दुलिल्लाह ताहिरा, आप सुनाए ठीक हैं?
अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, हशाश बशाश हूँ। और रमज़ान भी मुझे पता है रमज़ान का क्वेश्चन करना है, तो इसलिए मैं पहले से बता देती हूँ कि रमज़ान भी अच्छा चल रहा है क्योंकि गर्मी काफ़ी ज़्यादा हो गई हुई है। और जब आप कभी जैसे ऑफिस आएँ तो आपको महसूस हो रहा होता है कि गर्मी हो गई है। घर के अंदर तो मौसम ठीक लगता है, लेकिन जब बाहर से आप एंटर हों, बाहर जाएँ, तो आपको महसूस होता है कि गर्मी है और आपको गर्मी वाली फीलिंग हो रही होती है ना।
बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है। बिल्कुल ऐसी है, बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि हर गुजरते दिन के साथ साथ अब गर्मी में इजाफा हो रहा है।
बिल्कुल।
और मतलब अब थोड़ी सी ना जिनको गर्मियाँ पसंद नहीं है उनको चिड़ सी होना शुरू हो गई है, वो वाला मौसम आना शुरू हो गया है।
हाँ, ऐसे ही है। और अ, कुदरत काफ़ी मेहरबान रही है आजिल। अ, हमें शुक्रगुजार होना चाहिए कि जितना टाइम स्पैन ये सर्दी का होता है ना नॉर्मली, इस दफ़ा ज़्यादा लंबी हो गई है और गर्मी लेट स्टार्ट हो रही है।
बिल्कुल ऐसा ही है। बिल्कुल ऐसा ही है।
वरना मेरा ख्याल है लास्ट ईयर इस टाइम ड्यूरेशन में हम पंखे चल रहे हुए थे ना, फ़ैन चल रहे थे और एसी भी कई लोगों ने चला रहे हुए थे।
बिल्कुल ऐसा ही है।
लेकिन ये है कि इस दफ़ा थोड़ा लेट गर्मी आई है और हमें हम शुक्र नहीं करते ना, नाशुक्रे हैं, तो इस चीज़ पर हमें शुक्र अदा करना चाहिए।
बिल्कुल। अच्छा ताहिरा, पता आपको कि किसी को अच्छे अमल से दिली खुशी देना हज़ार सजदे करने से बेहतर है।
बिल्कुल, ये मैंने सुना पढ़ा भी हुआ है गालिबन कहीं पे।
बिल्कुल। तो इसी के मतलब आप ये एक देखें कि आप नमाज़ पढ़ते हैं, इबादत करते हैं, बिल्कुल करें, वो भी बहुत ज़रूरी है, लेकिन उसके साथ साथ ये भी बहुत ज़रूरी है कि आप मखलूक खुदा के साथ जो है वो मेहरबान रहें, ए, उनके ऊपर जो है मेहरबानी करें।
बिल्कुल,
तो इसी के साथ जो है एक बिल्कुल
क्योंकि आजिल हकूकुल्लाह हकूकुल्लाह तो अल्लाह माफ़ कर देता है, हकूकुल इबाद अल्लाह माफ़ नहीं करता।
बिल्कुल ऐसी है।
वो बंदे ही माफ़ करेंगे तो अल्लाह माफ़ करेगा आपको।
बिल्कुल ऐसी है। और माफ़ी तलाफ़ी तो चलें एक तरफ बताया, माशरे में जो है बिगाड़ पैदा इसी वजह से होता है कि जब हम लोग जो है अपना किसी के साथ जो है खुशी अखलाकी, एक अच्छा माशरा बन सकता है ना।
ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे है।
अगर आप किसी के साथ खुशी अखलाकी से पेश आ रहे हैं तो एक अच्छी मिसाल हम कायम कर रहे हैं।
हाँ, ऐसे ही है। लड़ाई झगड़े कम होंगे, आप दूसरों के मसाइल को हल करेंगे, एक अच्छा खुशगवार मुआशरा इस चीज़ से तश्कील पाएगा।
बिल्कुल ऐसा ही है।
तो कोशिश हो सकता है ना, मिजाज अपना अच्छा रखें, खुशगवार रखें, खुशी रखें, स्माइल रखें अपने फेस के ऊपर, और जितना कोशिश करें अगर किसी की मदद कर सकते हैं तो अच्छे तरीके से उसकी मदद करें।
बिल्कुल
और बाकी इबादत तो आपका अल्लाह के साथ मामला है ना, वो एक सेपरेट चीज़ है, लेकिन दुनियादारी निभानी है आपने, दुनिया में रहना है तो उसके कुछ भी उसके भी कोई कवायद ज़वाबित होते हैं, उसको पूरा करते हुए चलना है।
बिल्कुल
चलते हैं जी अपनी पहली खबर की तरफ। हमारा पहले सेगमेंट है जी आज के अखबारात से, और हमारी पहली खबर है जी, हम बात करते हैं जैसे मौसम के हवाले से हम फ़िज़ाई आलूदगी की बात करते हैं तो फ़िज़ाई आलूदगी फिर से बढ़ने लगी है आज, और फिर से लाहौर दुनिया के दूसरे नंबर पे आ गया है।
बिल्कुल ऐसा ही है।
और ये पोल्यूशन और गाड़ियों का धुआं, जो ट्यूनिंग नहीं हम कराते, भट्टों का भट्टों से निकलने वाला धुआं, इस इस हवाले से हम बड़ी रिक्वेस्ट करते हैं अपने प्लेटफॉर्म से। और यकीन जानिए ये सिर्फ हम अपने लिए नहीं कहते, आप सबके लिए। जब फ़िज़ा आलूदा होगी आपके लिए नुकसानदेह है, आपके आपको बीमारियाँ, दमा और इस तरह के इश्यूज़ होंगे।
बिल्कुल ऐसा ही है।
आप आने वाली नस्लों को क्या दे के जा रहे हैं? एक पिछले कुछ टाइम पहले सर्वे हुआ है, उसके मुताबिक अगर यही सिचुएशन लाहौर की रही तो आने वाले दस, सात से दस सालों में लाहौर में आप सांस नहीं ले पाएंगे। और और ये है कि जो एक पर्सन की लाइफ का टाइम पीरियड होता है ना, वैसे तो हम बीइंग अ मुस्लिम हमारा अकीदा ये है कि जब मौत ने आना है तब आना ही है, लेकिन वो भी दस साल कम हो जाएगी आपकी ज़िंदगी, इतना ज़्यादा आपको ये इफेक्ट कर रही है।
बिल्कुल। अच्छा। मुतासिर करेगी, सही।
बिल्कुल, तो इस हवाले से केयर करें, जो भी एस ओ पीज़ हैं गवर्नमेंट की तरफ से बताएगी उन पर अमल करें और हम उम्मीद करते हैं कि आप इस पर ज़रूर अमल करेंगे और अपने आसपास लोगों को भी इस हवाले से ज़रूर गाइड करें। आज अगली खबर आपके पास।
अच्छा ताहिरा, आपको पता है कि S P U special protection unit है, ये PunjabPolice की पुलिस का ही एक यूनिट है। ये खासकर 2014 में इस ये मार्ज़ वजूद में आया था और ये फॉरनर्स हैं ना जो हमारे गैर मुल्की जो हैं, जिसमें सयाह हो गए या फिर एम्बेसडर्स हो गए, उनकी सिक्योरिटी के लिए ताहिरा बना था।
बिल्कुल। सयाह हैं या जो लोग विजिट के लिए आते हैं। अच्छा।
तो ये आपको पता है कि आईजी पंजाब की जो है पुलिस मुलाजमीन की health वेलफेयर के लिए उनकी भी ये कोशिश होती है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो उनके लिए काम कर सकूँ।
बिल्कुल।
तो उसी की कड़ी ताहिरा यही है कि डीआईजी जो एसपीयू हैं उन्होंने भी जो एसपीयू के मुलाजमीन हैं उनकी health वेलफेयर के लिए, सैलरी के लिए, बकाया जात के लिए जितने भी मसले मसाइल थे उसके लिए ताहिरा एक जो हेल्पलाइन का क़याम अमल में लाया गया है।
इकदामात करता रहूँ।
किसी भी बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है।
अच्छा, मतलब पेंडिंग इश्यूज हैं तो आप वहाँ कांटेक्ट कर सकते हैं। अच्छा।
एसपीयू के जितने भी हमारे जवान हैं वो उस हेल्पलाइन के थ्रू अपने मसले मसाइल हल करवा सकते हैं, किए भी हैं, किए भी हैं।
अच्छा।
तो ये एक बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है जी एसपीयू की तरफ से जो लिया गया है,
ताकि हाई ऑप्स की तरफ आप अपनी आवाज़ पहुंचा सकें, आपको एक प्लेटफॉर्म मिल जाए कि कहाँ पे आपने अपनी अपने से रेलेवेंट कोई भी शिकायत है, कोई क्यूरी है आपकी, तो आप डिस्कस कर सकें।
बिल्कुल।
आगे चलते हैं हम जी Punjab Safe Cities Authority की 24 घंटे की कारकर्दगी रिपोर्ट आपसे शेयर करते हैं। हम रोज़ाना की बुनियाद पे आपको बताते हैं कानून नाफिज करने वाले अदारे, ये अथॉरिटी आपके लिए क्या कर रही है। सबसे पहले बात करते हैं जी कॉल्स के हवाले से कि Punjab Safe Cities Authority में गुज़िश्ता 24 घंटे में लाहौर समेत पंजाब भर से जो कॉल्स मौसूल हुई हैं उनकी फ़िगर है जी बहत्तर हज़ार उनतीस, मतलब बहत्तर हज़ार के करीब जो वन फाइव पे कॉल्स मौसूल हुई है। और फिर से वही बात करेंगे कि गैर ज़रूरी कॉल्स की तादाद बहुत ज़्यादा थी, तो इस हवाले से केयर करें, गैर ज़रूरी कॉल्स ना करें।
बिल्कुल।
रमज़ान का बाबरकत महीना है, अहद करें कि आपने ये काम नहीं करने। बच्चों को इस हवाले से गाइड करें, उनको बताएं वन फाइव इमरजेंसी की क्या इमरजेंसी हेल्पलाइन है, तो इसकी क्या अहमियत है, उनको बताएं कि आपने इमरजेंसी में इसको डायल करना है, आपको ट्रैफिक की हेल्प चाहिए, आपको रेस्क्यू की हेल्प चाहिए, फायर ब्रिगेड चाहिए, आपको कोई मदद चाहिए, तभी आपने इस नंबर को डायल करना है, गैर ज़रूरी कॉल्स नहीं करनी। इसी के साथ साथ जो ट्वेंटी फोर बाई सेवन वहाँ यहाँ SafeCities Authority में वर्चुअल पेट्रोलिंग ऑफिसर्स आपके लिए मौजूद हैं, उनकी तरफ से जो मशकूक सरगर्मियों की निशानदही की गई उसकी तादाद थी पाँच सौ सड़सठ यानी फाइव सिक्सटी सेवन, इतनी मशकूक सर, सरगर्मियों की जो है वो निशानदही की गई। और साथ ही साथ जो हमारा लॉस एंड फाउंड का डिपार्टमेंट है, आज हमेशा जिक्र करते हैं कि SafeCity के सारे ही सारे ही डिपार्टमेंट बहुत अहम है, लेकिन जैसे आजिल ने कहा ये बहुत ही अहम डिपार्टमेंट है।
बिल्कुल। बहुत important डिपार्टमेंट है ये डिपार्टमेंट, बिल्कुल।
इस हवाले से बहुत से हम पाँच हज़ार से ज़ायद गुमशुदा अफराद को उनके वुरसा से मिलवा चुके हैं, प्यारों से मिलवा चुके हैं।
प्यारों से मिलवा चुके हैं, बिल्कुल।
इसी के साथ साथ नौ हज़ार के करीब गुज़िश्ता सॉरी गुमशुदा व्हीकल्स जो हैं वो वो मिलवा चुके हैं। कल चौबीस घंटे में तीन गाड़ियाँ उनके वुरसा के, उनके मालिकान के बेसिकली हवाले की गई।
हवाले की गई हैं, सही।
तो ये कुछ स्टैट्स जो हम आपसे शेयर करते हैं। इसी के साथ साथ जो हमारा इलेक्ट्रॉनिक डाटा एनालिसिस सेंटर है वो 22 केसेस कल दिखाए उन्होंने और हमारी वुमेन सेफ्टी ऐप है, उस पर डेली बेसिस पे मदद प्रोवाइड की जाती है।
दस खवातीन ने जो है जी
आपको बिल्कुल दस ख़वातीन को मदद फराहम की गई इस हवाले से और आप भी कोशिश किया कीजिए कि इस ऐप को, बल्कि कोशिश नहीं करनी, आपने करना है। और अभी तक अगर आपने नहीं इंस्टॉल की तो किस चीज़ का इंतज़ार है?
करना है, बिल्कुल। कोशिश ये करनी है कि अपने दोस्तों, दोस्त अहबाब को कहना है कि आप लोग भी करें।
हाँ। बिल्कुल, इसको इंस्टॉल करवाएँ और अपने आसपास इंस्टॉल करवाएँ और फिर हमें बताएँ कि आपने खुद भी इंस्टॉल कर ली है और अपने फ्रेंड्स को भी इंस्टॉल करवा दी है।
बिल्कुल।
कहाँ बताना है आपने, हमें कमेंट करना है जी। हमारा ट्विटर का हैंडल है P S C S safe cities और हमारा फेसबुक का अकाउंट है Punjab Safe Cities. कमेंट किए और बताएं कि आपने खुद भी इंस्टॉल कर ली है और अपने फ्रेंड्स को भी इंस्टॉल करवा दिया। अजिल, अगली क्या न्यूज़ आप शेयर करने जा रहे हैं?
अच्छा, ज़िंदगी के किसी भी मैदान में अगर आप कुछ करने का जज्बा रखते हैं ताहिरा, तो आप कर सकते हैं।
बिल्कुल,
कोई भी, बिल्कुल, कोई भी किसी भी किस्म की कोई भी चीज़ आपको रोक नहीं सकती है।
रस्ते अल्लाह बना देता है ना। बिल्कुल
तो मेरे पास बड़ी अच्छी खबर है ताहिरा, बिनाई से महरूम मुबशिर शहजाद पाकिस्तान के पहले असिस्टेंट कमिश्नर बन गए हैं जी।
ऐसे है। अच्छा,
बिल्कुल, पाकिस्तान के पहले असिस्टेंट कमिश्नर हैं। और अच्छा, मज़े की बात यह कि उन्होंने सी एस एस पहली ही अटैम्प्ट में जो है वो क्लियर कर लिया।
क्लियर कर दिया, वेरी गुड।
इसके अलावा जो है वो ताहिरा तदरीसी के फ़राइज़ भी सर अंजाम देते हैं। इसके अलावा उन्होंने डबल मास्टर किया हुआ है और पी एच डी भी की हुई है।
अच्छा अच्छा, वैसे मैं मैं मुझे बड़ी खुशी हुई ये देख के कि अगर आप कुछ चीज़ करना चाहते हैं, कमिटमेंट कर लेते हैं आप कि मैंने ये काम करना है, तो इतनी बड़ी उनके साथ ये नहीं बिनाई नहीं है, मतलब ये एक अल्लाह की तरफ से महरूमी है।
बिल्कुल, मैट्रिक में थे ताहिरा, जब वो मैट्रिक में थे तब से उनकी बसारत जो है वो गई थी, लेकिन उन्होंने हिम्मत नहीं हारी।
अच्छा, पैदाइशी नहीं है, पैदाइशी नहीं है, ठीक है,
नहीं, पैदाइशी नहीं है, मैट्रिक में थे तब से बसारत उनकी जो है वो चली गई थी, लेकिन उन्होंने हिम्मत नहीं हारी।
बिल्कुल।
आप ये देखें कि आज वो किस मुकाम पे हैं, तो आप बिल्कुल रोल मॉडल हैं।
आप सबके लिए, हम सबके लिए रोल मॉडल हैं। तो अगर आपको कहीं ना कहीं कोई ऐसी माजूरी खुदा न खास्ता हो जाती है तो आपने उस उससे हिम्मत नहीं हारनी।
दिल नहीं छोटा करना,
बताने का मकसद ये है कि आपने दिल नहीं छोटा करना, आपने हिम्मत मर्दा मदद खुदा, अल्लाह ताला मदद करेंगे आपके, और आपने कोशिश करते रहना है। और इनको हम कॉन्ग्रेचुलेशंस बोलते हैं कि उनकी हिम्मत रंग ले आई और आज वो एक बड़ी अच्छे ओहदे पे हैं और इसी तरह से आगे भी वो बेहतर काम करते रहें। अगली खबर है जी मेरे पास कि शहर के मुख्तलिफ मकामात पर, तीन मुख्तलिफ मकामात पर साइकिल ट्रैक बनाने का फैसला किया गया है एल डी ए की जानिब से, लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी। और ये बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है आजिल। एक तो हम जैसे स्मोक प्रोग्राम के स्टार्ट में ही हम स्मोक के हवाले से बात कर रहे थे कि पोल्यूशन, गाड़ियों का धुआं, साइकिल ऐसी एक्टिविटी है कि जिससे ज़ाहिर है ना तो पोल्यूशन पैदा होती है, दूसरा आपकी एक्सरसाइज, एग्जैक्टली आपकी health के लिए बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल उसी उसी की है। और ताहिरा एक्सरसाइज बिल्कुल आपकी health के लिए बहुत ज़रूरी है ये चीज़ें।
और जो लोग फिट रहना चाहते हैं वो वैसे भी घर में एक्सरसाइज करते हैं, वॉक करते हैं, जॉगिंग करते हैं, तो आपने इस चीज़ को, ये बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है और तीन डिफरेंट मकामात पर ये ट्रैक बनाए गए हैं ताकि, हाँ, लाहौर के तीन मकामात पे।
लाहौर के तीन डिफरेंट मकाम, सही।
तो आप भी कोशिश किया जाए कि थोड़ा ट्रैवल करना है ना, जैसे अक्सर अम्मा कहती है दही ले आओ, तो बाइक को किक नहीं मारनी है, आपने साइकिल निकालना है और आप दही ले लेके आएंगे। और ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आपको खुद भी फिट रखती हैं और एक तो पोल्यूशन कम करने में भी एक बड़ा रोल अदा कर सकती हैं। अजिल, अगली क्या खबर आपके पास?
अच्छा, आपको पता है कि एक्साइज एंड टैक्सेशन डिपार्टमेंट है पंजाब का, ये गाड़ियाँ वगैरह हैं ताहिरा, उनकी ट्रांस ट्रांसफ़र अगर करनी हो, रजिस्ट्रेशन करवानी हो, ये वो डिपार्टमेंट है।
बिल्कुल।
अच्छा, इसमें बड़ा अच्छा इनिशिएटिव लिया इस डिपार्टमेंट ने कि इन्होंने मोबाइल वैन का जो है वो लॉन्च कर दिया जी।
अच्छा, मतलब वो जैसे शहर में घूमती है मोबाइल वैन?
बिल्कुल बिल्कुल, वो खुद जाएगी डिफरेंट मकामात पे।
ओके ओके,
कल से ताहिरा, कल जेल रोड पे उन्होंने बाकायदा मंडे को यानी गुजरे हुए कल में इन्होंने मंडे को जो है वो लॉन्च की थी और ये जेल रोड पे इन्होंने शहरियों को सहूलियात फराहम की।
अच्छा।
उसके अलावा बता रहे हैं जी मंगल को बाग जनाह, कायद अज़म लाइब्रेरी, पार्किंग, बुध को लिबर्टी चौक, गुलबर्ग सहूलत दी जाएगी। जुमेरात को फोर्ट स्टेडियम, जुम्मा को जौहर टाउन, मौलाना शौकत अली रोड मार्केट में मोबाइल रजिस्ट्रेशन यूनिट काम करेगा। तो बड़ा वो लोग जो कहते हैं जी हम एक्साइज, बिल्कुल बिल्कुल गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन है, आपने ट्रांसफ़र करनी है, ओनरशिप चेंज करवानी है, यानी कि एक्साइज से रिलेटेड आपका कोई भी काम है, अब मोबाइल वैन की सहूलत आपके पास मौजूद है।
ये गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन के लिए, ठीक है, एक्साइज से रिलेटेड कोई भी काम हो।
क्योंकि मुझे पता है, मैंने पर्सनली विजिट किया है, बहुत रश होता है और लोग नहीं जाते हैं इसी डर से कि यार बहुत लंबी लाइनें लगी होंगी।
अच्छा।
तो ये एक अच्छा इनिशिएटिव है, इसको अप्रिशिएट करते हैं हम।
अच्छा आदिल, ये हफ्ते में पाँच दिन होगा, मंडे टू फ्राइडे होगा, ठीक है।
बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है,
चलें जी, ये बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है और इससे आपको फ़ायदा होगा कि आपको बहुत दूर जाना भी नहीं पड़ेगा और जो लाइनें लाइनों में लगना पड़ता था उस हैसल से भी आप ईजी हो जाएंगे, फ्री हो जाएंगे। आगे चलते हैं जी, जैसे हम तकरीबन रोज़ाना ही बात करते हैं पीएसएल के हवाले से, पीएसएल नाइन चल रहा था, उसकी गहमा गहमी, इंजॉयमेंट, वो एक मुकाबलेबाजी, घर में बैठ के एक जोश जज्बा, वो कल ख़त्म हो गया। पीएसएल नाइन का फाइनल था और जी मैच था इस्लामाबाद यूनाइटेड और मुल्तान सुल्तान के माबैन और बहुत ही सनसनीखेज़ मुकाबला हुआ, बहुत ही मज़ा आया मैच देख के। जीतना तो खैर एक ही टीम में होता है, लेकिन मैच अगर इंटरेस्टिंग होना तो फिर आपको मज़ा आता है देख, देखने का। तो बिल्कुल आखिरी आखिरी बॉल पे जाके फैसला हुआ है, एक रन बनाना था एक बॉल पे।
बिल्कुल ऐसे ही है।
इस्लामाबाद यूनाइटेड ने मैच बाद में खेला, पहले मुल्तान सुल्तान ने टॉस जीत के, पहले रिजवान चूँकि उनके वो हैं कैप्टन हैं, उन्होंने टॉस जीत के पहले से बैटिंग का फैसला किया, 160 का टारगेट दिया, वो टारगेट थोड़ा कम था वैसे आज देखा जाए तो, लेकिन ये है कि मुकाबला बड़ा सख्त हुआ और आखिरी एक गेंद पे एक स्कोर बना के इस्लामाबाद यूनाइटेड जीत गया जी इस दफ़ा पीएसएल नाइन की ट्रॉफी।
कैप्टन है। और हम यहाँ पे ताहिरा से पूछ लेते हैं कि अब आपकी टीम कौन सी है?
आ, मेरी टीम जो जीत गई वो मेरी टीम है, तो इस आ, सारे मेरे मुल्क की टीमें मेरी टीमें हैं।
<laughs> बिल्कुल। और ये भी अगर कहा जाए तो गलत ना होगा कि वफाक जीत गया है, वफाक को ही जीतना चाहिए।
हाँ, वफाक को ही जीतना चाहिए ताकि सब सब लोग जुड़े रहें और ये एक अच्छा एक अच्छी चीज़ है कि ट्रॉफी तो अपने मुल्क में ही आ रही है, तो बहुत मज़ा आया कि बड़ा अच्छा ये आ, सारा आ, सिलसिला रहा।
<laughs> बिल्कुल ऐसे ही है। इवेंट बहुत अच्छा था, बिल्कुल ऐसे ही है।
और यहाँ पे हम सल्यूट पेश करेंगे अपनी तमाम लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ को, स्पेशली Punjab Safe Cities Authority को, कि जिनकी वजह से ये इवेंट इतना सक्सेसफुल हुआ और कोई खुदा न खास्ता कोई भी ऐसी, अल्लाह का शुक्र है कि कोई भी नागहानी सूरत हाल नहीं क्रिएट हुई और बाखुशी और अच्छे तरीके से ये इवेंट कंप्लीट हुआ।
बिल्कुल बिल्कुल
और चूँकि यहाँ पे आपको पता है कि इंटरनेशनल प्लेयर्स भी आए होते हैं, तो ये twenty four by seven monitoring जारी थी, तो बहुत ही अच्छे तरीके से ये एक इवेंट कंप्लीट हुआ।
बिल्कुल ऐसा ही है।
तो इस हवाले से हम खराज तहसीन पेश करेंगे अपने तमाम इदारों को जिनकी वजह से ये इवेंट कंप्लीट हुआ। आज अगली क्या न्यूज़ है आपके पास?
अच्छा ताहिरा, हम जिस तरह रोज़ जिक्र करते हैं फ़लस्तीन का, तो कल अल-शिफा हॉस्पिटल है जी, उसके ऊपर भी इसराइली जो बमबारी की गई है, बल्कि ऑपरेशन किया गया है वहाँ पे।
बिल्कुल। अच्छा,
मैं पढ़ रहा था कि तीस से ज़ायद जो है मरीज़ जो थे बेचारे वहाँ पे मौजूद थे, हॉस्पिटल में एडमिट थे, कुछ लोगों ने पनाह भी ली हुई थी।
जो हॉस्पिटल में एडमिट थे।
तो इसराइली जो ऑपरेशन किया गया जी उसमें जो बारूद वगैरह तो जो मारा ही गया, उसके अलावा ताहिरा गोलियों की जो बहुत ज़्यादा फायरिंग बहुत ज़्यादा की गई है, मुतअद्दिद जो फ़लस्तीनी शहीद हो गए हैं जी, और ख़ाली करने का हुक्म दिया गया है।
अच्छा फायरिंग भी की गई।
आपको पता है कि ये कहीं पे भी जंग लगी है ना अगर दो ममालिक के दरमियान, तो इंटरनेशनल लॉ के ख़िलाफ़ है कि आप किसी हॉस्पिटल के ऊपर जो है इस तरह हमला करें।
हम्म। बिल्कुल ऐसी है ये, ऐसे ही है।
लेकिन हम देख रहे हैं कि ये पहली दफ़ा नहीं हुआ, कई इससे पहले भी अलशिफा हॉस्पिटल पे और भी बहुत से फ़लस्तीनी हॉस्पिटल पर हमला कर चुका है इसराइल।
हम्म।
लेकिन वही बात कि आलमी ताकतें खामोश हैं, उनको चाहिए कि वो अपना रोल प्ले करें।
अच्छा ये अराउंड थर्टी थाउजेंड लोग हो गए हैं जब तक शहीद हो चुके हैं और ये बहुत बड़ा फिगर है।
बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है। तो हमारी रिक्वेस्ट है जी आलमी ताकतों से कि वो अपना रोल प्ले करें जो प्ले कर सकते हैं, और इसको अब ख़त्म होना चाहिए ये जो बर्बरियत जारी है इसराइल की तरफ से।
बिल्कुल बिल्कुल। तो ये था जी हमारा आज का पहला सेगमेंट। उम्मीद करते हैं कि आपने हमारे साथ एंजॉय किया होगा, आपको भी कुछ इंटरेस्टिंग खबरें देखने को मिली होंगी। अब लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, आपने रहना है हमारे।
वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग सेफ सिटी। ताहिर, आपको पता है कि नमूनिया काफ़ी ज़्यादा फैल रहा है दिन ब दिन, हर रोज़ कोई ना कोई केसेस जो है हमारे सामने आ जाता है। बच्चों की खासी जो इफ़ेक्ट इससे हो रहे हैं, मुतासिर हो रहे हैं, और अमवात भी इसमें बच्चों की तादाद ज़्यादा हो रही है।
बिल्कुल। बच्चों की तादाद ज़्यादा है उनमें, बिल्कुल।
तो नमूनिया बेसिकली शायद मौसम चेंज हो रहा है इस वजह से ज़्यादा फैल रहा है। स्मोक का इसके हवाले से क्या किरदार है, स्मोक कितना किरदार अदा करती है नमूनिया के फैलाव में?
इस पर बात करेंगे कि क्या वजह है एक्चुअल में नमूनिया की, क्या अलामात है, किस तरह से हम अपने बच्चों को महफूज रख सकते हैं इस मौजू मर्ज़ से, इस पर बात करेंगे। प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर मोहम्मद सादिक, पल्मोनोलॉजिस्ट हैं। सर को प्रोग्राम में वेलकम कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर।
थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम। बहुत करंट इशू सुना आपने चुना है और SafeCity का बहुत शुक्रिया कि पब्लिक अवेयरनेस के लिए ये प्रोग्राम रखा है, तो इंशाल्लाह इस पे बात होती है आज इंशाल्लाह।
अच्छा सर, मुझे बताएं, है क्या ये मौसम तब्दील हो गया, क्या नमूनिया अक्सर हम देखते हैं अखबार खोलें तो नमूनिया के केसेस ज़रूर हमें नज़र आ रहे होते हैं, तो क्या वजह है कि नमूनिया अभी तक बरकरार है?
अच्छा, बेसिकली pneumonia है क्या, ये चेस्ट इन्फेक्शन को जो ज़्यादा हो जाता है, यानी लोअर एक अपर होता है जो नाक से ऊपर गले से ऊपर होता है वो है, और दूसरा जो नाक या गले से नीचे है रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, वो जब ज़्यादा तो इसको pneumonia कहते हैं।
हम्म। ठीक है।
अब जो प्रोग्राम यानी ज़्यादा हो रहा है कि लेकिन सोशल मीडिया का दौर है, लोगों को अवेयरनेस ज़्यादा हो रही है, डायग्नोसिस ज़्यादा हो रहा है, लोग अवेयर्ड हैं, इसलिए लगता है ज़्यादा। बाकी मौसम का नो डाउट ये स्मोक का, पॉल्यूशन का बहुत बड़ा असर है।
ठीक है।
और बच्चे क्यों अफेक्ट हो रहे हैं?
ठीक है।
क्योंकि बच्चों की इम्यूनिटी कम होती है, और भी फैक्टर हैं, वो फिर आगे हम बात करते हैं कि उनको क्यों हो रहा है, ये अमवात क्यों इस, इस तरह से ज़्यादा हो रही हैं।
ठीक है।
जी
ठीक है।
सर, पाकिस्तान बदकिस्मती से उन सात ममालिक में शामिल है जहां से जहां पे कम उम्र बच्चे, जो पाँच साल से कम उम्र बच्चे हैं, वो सर उन्नीस फीसद उन बच्चों की अमवात जो है वो नमूनिया की वजह से सर हो रही है। इसकी क्या वजूहात हैं?
हम देखें तरक्की पज़ीर मुल्क है, एजुकेशन भी जितनी है गवर्नमेंट लेवल पे तो बहुत कोशिश होती है, पब्लिक लेवल पे शायद उतना नहीं है।
है। दो तीन वजह मेजर है। सबसे बड़ी है कि वैक्सीनेशन गवर्नमेंट इतनी अच्छे तरीके से जो छोटे बच्चे नौ ग्यारह बीमारियों की वैक्सीनेशन होती है, दो माह के बच्चे को, चार माह के बच्चे के और छः माह के बच्चे को ये नमूनिया दो इसमें जरासीम है, न्यूमोकोकल एच इन्फ्लुएंजा उसकी लगा रही है। अगर वो लगाते हैं तो 90 परसेंट नाइन्टी नाइन परसेंट प्रोटेक्शन जो होती है, यानी बहुत उसकी शिद्दत है pneumonia की, वो नहीं होती। वो लोगों को नहीं पता, यानी पेरीफेरी में लोगों को नहीं पता, वो बहुत सारे मिस मिसकंसेप्ट हैं।
अच्छा।
यानी बाकी बीमारियों से ये ग्यारह हैं, उनमें से एक pneumonia है, जैसे टाइफाइड है, काली खांसी है, बहुत सारी से। दूसरी वजह जो सबसे बड़ी वजह जो अब आ रही है कि ब्रेस्ट फीडिंग छोड़ दी गई। जो
अच्छा।
बिल्कुल सर,
सबसे बड़ी है ना इम्यूनिटी माँ से, वो बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग से है। जो फीडर है या डिब्बे का दूध है, ये उसका अल्टरनेट नहीं है। आप चूँकि वर्किंग लोग हो गए हैं, मॉडर्न कह लें या मतलब स्टिग्मा फील करते हैं लोग, या जो भी समझ लें कि ये आप लोगों को समझाएं, डॉक्टर का भी काम है, फैमिली मेम्बर का, कि ब्रेस्ट फीडिंग जो है ये 80-90 परसेंट इम्यूनिटी बहुत सारी बीमारियों से देती है।
बिल्कुल
और तीसरी है क्रॉस इन्फेक्शन है कि बड़ों को या जो किसी और को है तो वो अगर आप करीब रहेंगे आएंगे तो उस वो बच्चा चूँकि इम्यूनिटी उसमें कम होती है और वो ज़्यादा इन्फेक्शन होती है, उसमें ये मास्क का या प्रोटेक्शन का बहुत बड़ा रोल है।
सही।
जी।
अच्छा सर, अब ये जिस तरह से हम बात करें कि हम बच्चों को प्रोटेक्ट कैसे करें, अब खुदा ना खास्ता किसी बच्चे को pneumonia हो जाता है, फिर किस तरह से हम उसको आगे लेके चलें, कैसे एहतियात करें उसकी?
जी हाँ, देखो pneumonia का पता माँ को ये सबसे बड़ा फैक्टर दो है। जो ऊपर फेफड़ों का होता है तो उसमें हम बच्चे को आमतौर पे नाजिया वॉमिटिंग, उल्टियाँ शुरू हो जाती हैं, फीडिंग छोड़ देता है बच्चा, लेज़ी हो जाता है और उसके नाक की जो नथनी है ना, ये फूलनी अंदर और बाहर जाना शुरू होती है, इससे माँ को पता चलता है।
अच्छा।
सबसे बड़ी जो है कि बच्चा फीड कम कर दे, एक्टिव कम हो जाए तो कोई ना कोई प्रॉब्लम है, बुखार भी हो सकता है, यानी ये एक पहली अलामत में, वो तो बाद में देखेंगे जिस्म पर बाद बच्चों के जिस्म।
ये बुखार वगैरह भी हो जाता है? ठीक है। अच्छा।
और अगर फेफड़ों के लोअर साइड का हो तो पेट में दर्द भी शुरू हो जाती है और लूज़ मोशन भी शुरू हो जाती है। जब ये अलामत हो तो फौरी तौर पर फिर टोटका नहीं, इधर उधर नहीं, फिर फौरी तौर पर डॉक्टर कंसर्न जो फैमिली का है उसको आप अप्रोच करेंगे।
ठीक है। ठीक है।
जी
ठीक है।
सर, हम अपने प्रोग्राम में डिस्कस भी करते हैं रोज़, अखबारात में ख़बरें भी सर आती हैं, pneumonia की वजह से बच्चों की अमवात सर काफ़ी ज़्यादा हो रही है। क्या इसकी वजह के इलाज नहीं है हमारे यहाँ कोई प्रॉपर? क्या वजह है कि इतनी ज़्यादा अमवात हो रही हैं बच्चों की खासकर?
नहीं, अमवात बात वही ना, अवेयरनेस ज़्यादा होगी या रिपोर्टिंग ज़्यादा होगी, पहले भी होती थी। दूसरी बात यह कि देखें बाज़ दफ़ा ख़ुद ही घरों में करते हैं, नहीं कोई ऐसी बात नहीं, नज़ला ज़ुकाम में ठीक हो जाएगा। ये pneumonia ऐसा है कि बच्चों के फेफड़े होते हैं बहुत छोटी, इम्यूनिटी बहुत कम होती है। ये जो एच इन्फ्लुएंजा या न्यूमोकोकल pneumonia अगर किसी बच्चे को होता है उसको फौरी तौर पे हॉस्पिटलाइज करके इंजेक्टेबल देंगे तो वो बैक्टीरिया ख़त्म होगा। अगर आप उसको 24 आवर या 48 आवर लेट करेंगे तो वो सारे फेफड़ों को अफेक्ट कर चुका होगा,
ठीक है।
इफेक्ट कर देते हैं।
डैमेज कर चुका होगा, फिर ऑक्सीजन प्रोड्यूस नहीं होगी, फेफड़े हार्ड हो जाएंगे, तो डेथ्स इसलिए ज़्यादा हो रही हैं। जी
अच्छा, मतलब इसका बड़ा कॉज ये है कि हम घर पे खुद से ही डायग्नोज करना शुरू हो जाते हैं, इमीडिएटली डॉक्टर के पास अगर बच्चे को ले जाएं तो हम बचा सकते हैं।
जी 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 देखें अगर 90 परसेंट।
नहीं भी है तो अगर आप एक विज़िट करते हैं पब्लिक हॉस्पिटल, हर वक्त इमरजेंसी में इतनी फैसिलिटीज़ है, इतनी आसानियाँ, अब तो और भी गवर्नमेंट ने बहुत
मौजूद है, बिल्कुल ऐसे ही।
बिल्कुल।
फैसिलिटेट कर दिया, इमरजेंसी बढ़ी है, तो आप देखिए एक दफ़ा जाने से आपका बच्चा बच सकता है। इतनी सुस्ती बच्चे के मामले में नहीं करनी चाहिए कम अज़
ठीक है।
बिल्कुल ऐसे ही है।
कम, वैसे तो किसी के मामले में नहीं करनी, और बुज़ुर्ग और ख़ास तौर पर ओल्ड सिटीज़न और बच्चे इसके मामले में चूँकि इनमें इतनी सकत नहीं होती, इम्यूनिटी नहीं होती।
बिल्कुल ऐसे
जी
अच्छा, घर में रहते हुए माँ किस तरह से बच्चे को बचा सकती, महफूज रख सकती है नमूनिया से?
हाँ, मैं देखिए सबसे पहले तो अगर घर में कोई बीमार है, जैसे ओल्ड कफ का है या सांस का मरीज़ है ऑलरेडी, तो फिर उस बच्चे को अवॉइड करें और माँ भी अपने हैंड वॉश करे प्रॉपर के, अपनी सफाई हाइजीन अच्छी रखे जब भी फीड करवाना है।
ठीक है।
और इसी तरह जो बच्चे आमतौर पे क्रॉलिंग एज में जाते हैं तो ये हाथ पाँव ज़मीन पे मार के वही मुँह में डालते हैं,
बिल्कुल ऐसे ही सर, ऐसा ही
बिल्कुल।
वही pneumonia का, डायरिया का और कॉज बनता है। ये हाइजीन इसमें सबसे बड़ी यानी माँ माँ का और घर वालों का भी किरदार है कि एक तो उसकी हाइजीन अच्छी रखें ख़ुद भी और उसकी भी, और दूसरा अगर घर में कोई बीमार है या कोई विज़िट करता है बीमार है तो उस बच्चे को कम अज़ कम अवॉइड करें, ये सबसे बड़ा है।
सही।
तीसरी आप टाइम पे डाइट, ब्रेस्ट ब्रेस्ट फीडिंग है। फिर उससे सबसे बड़ी मैं बार बार कहूँगा कि ये इम्यूनाइजेशन, आप वैक्सीनेशन बच्चों की जो ना पैदाइशी, ये बहुत लाजमी है, ये समझाना चाहिए, इसमें कोई हार्म नहीं, इतनी महंगी और government free of cost of offer कर रही है।
वो लाजमी करवाएं, बिल्कुल। free of cost हो रही है, बिल्कुल ऐसे ही।
जी
ठीक है। सर, ये जो जो भी बेसिक एक कोर्स होता है, डॉक्टर आपको जब बच्चा पैदा होता है तो आपको एक चार्ट बना के दे देता है कि आपने ये ये लेना है, उसी वैक्सीन में pneumonia की वैक्सीन?
जी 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 उसी में शामिल है। वैसे मैंने बताया कि ये दूसरे मंथ में लगती है, फिर चौथे मंथ में और फिर
ठीक है। ठीक है।
सर ये नौ नौ माह का मेरे ख्याल से टोटल होता है।
छठे में, यानी मुख्तलिफ नहीं, वो डेढ़ साल तक चलता है। वो
सही।
ठीक है।
जैसे टीबी का भी है, उसमें डिफ्थीरिया का भी, टेटनस का भी, वोपिंग कफ का भी, टाइफाइड का, हेपेटाइटिस बी का भी, वो उसके रजीम है।
ठीक है।
लेकिन ये मैं ख़ास तौर पे pneumonia की बताई, उसमें दो है, इन्फ्लुएंजा जो सबसे लीथल है और न्यूमोकोकल pneumonia, इसकी वैक्सीनेशन अवेलेबल है।
ठीक है। ठीक है।
बड़ों के लिए भी है वैक्सीनेशन तो वैसे। जी
सही।
सर अच्छा बताइएगा कि स्मोक का क्या किरदार है pneumonia के फैलाव में जो बढ़ रहा है बहुत ज़्यादा?
हाँ, स्मोक बेसिकली है क्या, फॉग वो होती है जो एयर जिसमें डेंसिटी ऑफ ऑक्सीजन में नमी की ज़्यादा, उसको हम कहते हैं फॉग। जब उसमें पोल्यूशन शामिल होती है, सल्फ़र और नाइट्रिक ऑक्साइड, वो स्मोक बन जाती है। और ये इतनी हार्मफुल और डेंजरस है कि ये आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक है, आइज़ है, जो ही इनहेल बच्चा करता है या बड़ा करता है वो लंग्स को जाकर इरीटेट करती है।
ठीक है।
तो ऑलरेडी जो जिसकी इम्यूनिटी भी कम है या पहले से बीमारी है, तो वो इसलिए इसमें सिर्फ प्रोटेक्शन है। और हम सारों लोगों को इसमें इनपुट ये है कि हम सफाई रखें, ख़ास तौर पे ये बच्चे के ये व्हीकल का धुआं छोड़ने वाली उसको बचाएं।
सफाई का ख्याल रखें,
इसमें जो सल्फ़र है सबसे ज़ालिम है, नाइट्रस और बायोमास के वो जो हम लकड़ियाँ जलाते हैं या जो फसलें ज़मींदार, मेरी रिक्वेस्ट है उनसे भी इस आपके मीडिया के कि ये जलाना जुल्म है, लोगों के साथ भी आप अपनी आसानी के लिए जलाते हैं तो गवर्नमेंट बहुत कोशिश करती है कि अवेयर भी करें, एजुकेट भी करें, लेकिन ये हम खुद ही, और फिर ये जो वेस्ट जलाते हैं हम ख़ास तौर पे, ये सबसे बड़ी काज है इसकी।
बिल्कुल ऐसे ही
जी
बिल्कुल। और सर, इसमें मास्क का कितना अहम किरदार है, मास्क पहन के खुद को आप कितना महफूज रख सकते हैं, इस पर ज़रूर रोशनी डालिएगा।
मैं इसकी एक एग्जांपल देता हूँ। जब कोविड अल्लाह ना करे दोबारा जब आया था तो हम, चूँकि मैं चेस्ट से रिलेटेड हूँ, तो जब सब ने मास्क पहनने शुरू किए तो कोविड तो जो बेहतर हुआ था, जो रेस्पिरेटरी डिजीज़ थी 90 परसेंट नज़ला ज़ुकाम खांसी वो बेहतर हो गए थे, यानी एक पाँच रुपए के जी सिर्फ एक मास्क पहनने से, यानी कम्युनिटी ने जब पहनना शुरू किया तो उससे तो ये एक इतनी प्रोटेक्शन है कि अगर आप बड़ा घर में थोड़ी माँ भी मास्क पहन ले या घर में जो फैमिली मेम्बर हैं या बाहर आप जाती हैं तो पहने, तो इससे बहुत सारी बीमारियों से आप बच सकते हैं,
सिर्फ एक सिर्फ मास्क पहनने की वजह से, मास्क में सही,
बच सकते हैं।
लंग्स की सारी, अपर रेस्पिरेटरी की सारी।
बिल्कुल
जी जी, ये इसका इतना रोल है।
आ, सर आखिर पे कोई पैगाम अगर आप pneumonia के हवाले से देखने वाली माओ को ज़रूर देना चाहें तो
जी जी, मैं सबसे पहले तो वैक्सीनेशन ज़रूर कराएं, किसी की बातों में ना आएं। दूसरी ब्रेस्ट फीडिंग में दो साल तक जो इस्लाम ने या ढाई साल तक आप बच्चे को दूध ज़रूर पिलाएं, जितनी कोशिश हो सके अपनी डाइट बेहतर करें और बच्चे को दूध पिलाएं। और तीसरा क्रॉस इन्फेक्शन के आप हाइजीन बेहतर रखें और कोई अगर घर में और बीमार है या अगर आप नहीं ठीक है तो फिर मास्क पहनें और बच्चे को प्रोटेक्ट करें। और अनयूजुअली ऐसी शॉपिंग में बच्चों को लेके जाते हुए नहीं लेके जाना चाहिए, कहीं और गैदरिंग में कोई ऐसी खुशी गमी है बग़ैर वजह के बच्चे को कहीं नहीं लेके जाना चाहिए थी, और उसकी डाइट टाइम पे उसको दें। ये सबसे बड़ा मेरा मैसेज आपके हवाले से। जी
thank you sir.
Thank you so much sir, thank you so much.
जी welcome, बहुत शुक्रिया।
नाज़रीन, जैसे कि डॉक्टर साहब ने बहुत तफसील से और थोड़े टाइम में बड़े जामे अंदाज से आज इतनी डिटेल में बताया कि ये छोटी छोटी लापरवाहियाँ हैं हमारी, जैसे माँ अपने बच्चों को दूध नहीं पिलाती तो आप उस बच्चे के साथ जुल्म कर रहे हैं कि वो आपकी तरफ से जो बच्चे को एक इम्यून सिस्टम उसको मिलना है, कुव्वत मुदाफ़त मिलनी है, उस बच्चे में कम हो जाती है, जिसकी वजह से बच्चा ऐसी बीमारियाँ जल्दी उस पर अटैक करती हैं।
बिल्कुल ऐसे ही है ताहिरा, बिल्कुल ऐसा ही है,
तो अपने बच्चों का ख्याल रखें, अपना भी ख्याल रखें, अपनी डाइट का ख्याल रखें।
बिल्कुल ऐसा ही है।
और अब लेते हैं छोटी सी ब्रेक, आपने रहना है हमारे साथ।
वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं गुड morning SafeCity और अब वक्त हुआ चाहता है हमारे बहुत ही इंटरेस्टिंग सेगमेंट का जिसका नाम है दिलचस्प और अजीब। आज ताहिरा से पूछते हैं कि वो हमारे नाजरीन के लिए क्या दिलचस्प और अजीब ढूंढ कर लाई हैं। ताहिरा क्या लाई हैं जी आज आप?
अच्छा आजिल, आपने नाम तो सुना होगा Guinness book of world record, जिसमें बहुत से लोग बहुत सी एफर्ट करते हैं रिकॉर्ड बनाने के लिए।
बिल्कुल
तो एफर्ट करते हुए अपनी जान जोखिम में भी लोग डाल देते हैं, अक्सर हम देखते हैं।
बिल्कुल ऐसा ही है,
लेकिन एक ही दिन में तीन वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाना ऐसा पहली दफ़ा हुआ है। और यूक्रेनी ये पर्सन है, यूक्रेनी शख्स है जिन्होंने एक दिन में तीन रिकॉर्ड बना लिए।
सही।
और कैसे बनाए इन्होंने? ये इन्होंने आजिल अपनी दाढ़ी, अपने गर्दन और दांतों के ज़ोर से बहुत हैवी वेट है ना, उसको उन्होंने लिफ्ट किया, खींचा है।
सही। सही, इंटरेस्टिंग,
और पहले, हाँ, पहले इन्होंने ट्राई की थी अपनी दाढ़ी के बालों से गाड़ी को खींचने से, खींचने की कोशिश की, लेकिन उनकी दाढ़ी की सारी की सारी ज़ाहिर है वो टूट गई। देन फिर उन्होंने फिर से कोशिश की, अपनी दाढ़ी को दोबारा बढ़ाया और फुल एफर्ट की, अपनी दाढ़ी को मजबूत किया कि मैंने फिर से इस तरह से दोबारा रिकॉर्ड बनाया। 2019 में इस शख्स ने पहले एफर्ट की थी जो कि नाकाम हुई थी, और अब दोबारा कोशिश की है इन्होंने और 2005 किलोग्राम वजनी इन्होंने गाड़ी अपनी दाढ़ी से खींची आज।
सही, 2580, बहुत ज़्यादा वेट है ये तो,
अस्सी एग्जैक्टली ये बहुत ज़्यादा वेट है। इससे पहले जो रिकॉर्ड था वो था एक हज़ार नौ सौ इक्यावन का।
मतलब एक किस्म का डबल ही हो गया उसका।
नहीं आज एक हज़ार नौ सौ इक्यावन और पच्चीस सौ प्लस, अच्छा खासा गैप, अच्छा खासा है ना।
सही सही।
और इन्होंने ये इतनी इतना वजनी गाड़ी को खींच के वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। और दूसरा इन्होंने ये बनाया कि अपनी गर्दन से सात हज़ार सात सौ साठ किलोग्राम वजनी रेलगाड़ी खींची आज।
ओह my God, interesting interesting interesting.
<laughs> आज आज भी परेशान हो गया कि मतलब वो बंदा जिंदा कैसे रहा।
रेलगाड़ी खींच ली मतलब के।
और इसके बाद तीसरा रिकॉर्ड उन्होंने बनाया दांतों से सात गाड़ियां, दांतों से सात गाड़ियां उन्होंने खींची हैं।
अच्छा, मतलब कार टाइप गाड़ी इस तरह की। ओ सही
हाँ हाँ, छोटी गाड़ियां नहीं, हैवी वजनी तीन गाड़ियां दांतों से खींची हैं, इसी तरह गर्दन से खींची हैं और फिर दाढ़ी के बाल। एक ही दिन में इन्होंने ये तीनों काम किए हैं, अपनी जान को इतना मतलब बहुत मुश्किल में डाला और तीनों रिकॉर्ड अपने नाम कर लिए। तो मैं कहती हूँ शौक का कोई मोल नहीं।
बनता है आपका, बनता है। सर्च करें, देखें कौन से जो ये साहब हैं, इनको सर्च करें, देखें और हमें भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारा ये जो आ, कैसा लगा।
बिल्कुल बिल्कुल ऐसे है।
अच्छा बिल्कुल
ये खबर कैसी लगी और आप क्या रिकॉर्ड बना सकते हैं ये भी आप सोचिएगा।
बिल्कुल।
आदिल, आपके पास क्या इंटरेस्टिंग खबर है बताने के लिए आज?
अच्छा ताहिरा, मेरे पास भी आज एक रिकॉर्ड ही है। आपको पता है ऑस्ट्रेलवी एक किसान है जिसने ए, दुनिया की सबसे बड़ी जो है ब्लूबेरी जो है वो ए, बिल्कुल बना ली, उगा ली उन्होंने बना।
अच्छा अच्छा, बना ली उन्होंने, उगा ली।
अच्छा, इससे पहले भी ऑस्ट्रेलिया के थे।
अच्छा, और ये ऑस्ट्रेलिया के थे ये? अच्छा
अच्छा, इससे पहले भी ये रिकॉर्ड जो है वो ऑस्ट्रेलिया के पास ही था। ऑस्ट्रेलिया के एक किसान था जिसने सबसे बड़ी ब्लूबेरी जो उगाई थी, उस वक्त उसका वेट था ताहिरा सोलह इशारिया दो।
अच्छा,
उस ब्लूबेरी का वेट था सोलह इशारिया दो।
ये केजी में बता रहे हैं आप?
ये ग्राम है जी, ग्राम है।
अच्छा, हम्म,
सोलह सिक्सटीन पॉइंट टू ग्राम वेट था ब्लूबेरी का, जो इनसे पहले वो भी ऑस्ट्रेलिया के साथ थे जिनका रिकॉर्ड था।
रिकॉर्ड था।
अब इन्होंने इस रिकॉर्ड को तोड़ा है। अब इन्होंने जो ब्लूबेरी उगाई है ताहिरा, उसका है ट्वेंटी पॉइंट फोर ग्राम्स।
मतलब ब्लूबेरी बहुत छोटी सी होती है और ट्वेंटी पॉइंट फोर ग्राम अच्छा खासा वजन होता है।
बिल्कुल
और ये उन्होंने प्रॉपर मतलब ये उनका कामयाब तजर्बा रहा और ज़ाहिर है तभी रिकॉर्ड में उनका नाम बन गया।
बिल्कुल बिल्कुल ऐसे। चार सेंटीमीटर चौड़ी है जी और वेट इसका 20.4 ग्राम है। और 10 जो छोटी नॉर्मल जो ब्लूबेरीज हैं, 10 ब्लूबेरी अगर वो मिलें और फिर ये एक बनती है।
अच्छा, हम अक्सर रिकॉर्ड की बात करते हैं, वैसे मेरा भी दिल चाह रहा है आज उनको रिकॉर्ड बनाने को।
हम किस किस्म का रिकॉर्ड बना सकते हैं?
आइडिया देना है आपने।
हम, मेरी बात सुने, हम बोलने का रिकॉर्ड बना सकते हैं।
हम्म, ज़्यादा बोलने का, थोड़े टाइम में ज़्यादा बोलने का।
बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, कोशिश की जा सकती है क्योंकि हम हम सुबह में रोज़ाना आपसे बातचीत करने के लिए, आपकी सुबह को खुशगवार बनाने के लिए बातचीत करते हैं आपसे। तो ये अच्छा वैसे आजिल का आइडिया है। आप भी मुझे आइडिया दे सकते हैं कि रिकॉर्ड मैं कैसे बनाऊं और आपने कहाँ मुझे आइडिया देना है। मेरा ट्विटर का अकाउंट है, यानी Punjab Safe Cities Authority का ट्विटर अकाउंट है, PSCA Safe Cities, और फेसबुक का अकाउंट है Punjab Safe Cities. कमेंट कीजिए, अपनी राय दीजिए और इसके अलावा शो के हवाले से अपनी कीमती आरा से भी हमें ज़रूर आगाह कीजिएगा। यह था जी आज हमारा शो। उम्मीद करते हैं कि आपने बहुत एंजॉय किया होगा। कल किसी नए सेगमेंट के साथ, कुछ इंटरेस्टिंग बातों के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह निगहबान।